अगर आप इस वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले अगर आप पहले से सब्सक्राइबर है तो वेलिकम बैक तू माई चैनल इस वीडियो में मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तीन डिफरेंट पैक फॉर काथ कमले तर्मारी के लिए है और तीसरा है वह सेंस्ट्टीव स्किन खिरेंख रहा है इंतीनों पैक को बनने के लिए मैंने सिर्फ एक ही परणक्त यूज चिश किया है वहरे डर्मरी जसे आपके किचिन में इसली अवे लिए आप सबको ही पता है कि हल्दी हमारे लिए कितनी ही बेनिफिशल है चलिए जल्दी से हम अपने पैक बनाना शुरू करते हैं पहला फेस पैक जो है वो है ओईली स्किन के लिए इसके लिए आपको चाहिए टर्मरिक बेसन और ग्राम फ्लोर और दहीं सबसे पहले एक मेने बाय। लिया है उसमे मैं ऐड करूंगी 2-3 चमच बेसन के फिर उसमें ऐड करूंगी 1-2 चमच दहीं के फिर उसके बाद मैं उसमें ऐड करूंगी 1 टी स्पून तर्मरिक का इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि एक पेस्ट लाइक कर्सिस्टेन्स तैयार हो जाए हमारा बेशन दहीं और हल्दी का पेस्ट रेडी है इसे अब आप अपने साफ चहरे पे 20 से 25 मिनट के लिए लगाई है उसके बाद ठंडे पानी से इसे आप धोले दूसरा जो फेस पैक है वो है ड्राइ स्कील के लिए इसके लिए भी आपको चाहिए हल्दी, मलाई, जाकरीम और गुलाब जल इसमें मैंने पतंजली का दिव्य गुलाब जल लिया है आप चाहे तो कोई भी ब्रैंड का जा घर का बना गुलाब जल भी ले सकते हैं सबसे पहले मैंने एक बाउल में एक छोटा चम्मच हल्दी ली है उसके बाद मैं उसमें एड करूंगी एक से दो बड़े चम्मच गुलाब जल के फिर उसके बाद मैं इसमें एड करूंगी एक बड़ा चम्मच क्रीम का और मलाई का इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर और एक पेस्ट लाइक कंसिस्टेंसी हमारी तैयार हो जाएगी इसे अपने फेस पे अच्छे से लगाना है और इसे 20-25 मिनट के बाद लगाने के बाद इसे आप ठंडे पानी से दो लीजिए हमारा तीसरा फेस पैक है सेंस्लिफ स्किन के लिए इसके लिए मैंने लिया है देहिन, मुलतानी मिट्टी, चर्मरिक पाउडर और ऐलोवेरा जेल ये मैंने पतंजली का ऐलोवेरा जेल लिया है आप चाहे तो फ्रेश जा किसी और ब्रैंड का भी ऐलोवेरा जेल ले सकते हैं इसके बाद मैंने एक बावली में एक बड़ा चम्मच दहीं लिया है उसमें मैं एड़ करूंगी छोटा चम्मच हल्दी का और एक बड़ा चम्मच मुलतानी मिट्टी पाउडर का और एक छोटा चम्मच ऐलोवेरा चैल का इसके बाद हम अच्छे से चारों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक पेस्ट बना लेंगे इसे आपने अब अपने फेस्ट पे अप्लाई करना है और इसे 20-25 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि जब तक कि हमारा जो पेस्ट है वो ड्राई ना हो जाए और इस आपर लेंगे पींट अपेस्ट बाइंगे अपेस्ट इसे जिएक याउर राई